Friends पहले आप लोगों को यहाँ पर स्केल की हेल्प से एक लाइन ड्रॉ करना है 8 सेंटीमीटर का। 8 सेंटीमीटर का मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ सिंपली। इसके बाद आप लोगों को इसके यहाँ पर विथ पर हम लोग एक रेक्टेंगल बना रहे हैं तो लेंथ हमने 8 सेंटीमीटर रखी है। अब विथ जो होगी वो 4 सेंटीमीटर आपको रखनी है स्केल से मेजर करके। यहाँ पर देखिए मैंने 8 सेंटीमीटर विथ इसकी कर दी है। सेम मैनर में आपको लेंथ 8 सेंटीमीटर और विथ 4 सेंटीमीटर रख के एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। ये हम लोग इसीलिए ड्रॉ कर रहे हैं ताकि हम लोग इसके अंदर diagram को ड्रॉ करें और बिल्कुल भी छोटा बड़ा ना हो, कोई भी सेल्स, कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए हमने ये किया है। अब मैं इस पूरे रेक्टेंगल को इरेज कर लेता हूँ हल्का हल्का कि मुझे बस दिखाई दे। ऐसा ही आपको अपने diagram में ड्रॉ कर लेना है और इरेज कर लेना उसे लाइटली बिल्कुल, ताकि सिर्फ आपको दिखाई दे, इसी के अंदर आपको diagram को ड्रॉ करना है। अब इसके अंदर हम लोग सेल्स को एक एक करके ड्रॉ करेंगे। आपको ध्यान रखना है जो हम लोग यहाँ पर मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन ड्रॉ कर रहे हैं, ये आउटर कवरिंग, इसे थोड़ी सी कर्व्ड लाइन के साथ ड्रॉ करना है, मतलब स्ट्रेट मत ड्रॉ कीजिएगा, कर्व्स रखेगा बीच बीच में। आप देख सकते हैं बिल्कुल लाइट हैंड के साथ मैं कर्व्स रखते हुए इसे ड्रॉ कर रहा हूँ। एक एक कॉलम के फॉर्म में आप लोगों को इसे ड्रॉ करना है। और आप लोगों को ध्यान रखना है कि सबकी ऑलमोस्ट यहाँ पर जो विथ है वो सेम रहे, ये कॉलम्स बने हुए हैं बिल्कुल सेम यहाँ पर रहे इनकी चौड़ाई। आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है इस चीज़ का। तो अब मैं आप लोगों को जैसे ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। अब आप लोगों को यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर आप लोगों को एक यूनिक सेल ड्रॉ करना, थोड़ा अलग सा, मतलब इन जैसा नहीं, थोड़ा सा अलग डिजाइन में, क्योंकि यहाँ पर हम लोग ड्रॉ करेंगे म्यूकस। इसके अंदर कुछ इस तरह का शेप आपको ड्रॉ करना है और नीचे से कनेक्ट कर देना बिल्कुल सेम तरीके से। गाइस आप लोग किस चीज़ के लिए इस diagram को यहाँ पर ड्रॉ करो, प्रोजेक्ट के लिए, होमवर्क के लिए, comment box में जरूर बताइएगा। और अगर आपको किसी और diagram में प्रॉब्लम हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके comment box में बस diagram का नेम डाल दीजिएगा, मैं आपको वीडियो का लिंक इंस्टेंट प्रोवाइड करा दूंगा। अब यहाँ पर एंड को हम लोगों को ओपन कर देना है। अब देखिए हमने यहाँ पर कुछ इस तरह से diagram को ड्रॉ कर लिया है। अब आप लोगों को इस diagram में यहाँ पर ड्रॉ करना है अपर पार्ट। यहाँ पर इसके अंदर कुछ इस तरह के सर्कल्स ड्रॉ करने हैं आप लोगों को। सबके अंदर, सारे कॉलम के अंदर एक ही आपको ऊपर नीचे ऊपर कर दीजिए या नीचे या फिर मिडल में आपको ड्रॉ करना है। इस वाले में हम लोग नीचे ही ड्रॉ करेंगे। गाइस अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर एग्जाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट diagrams के वीडियोस मिलते रहेंगे। और आप लोग अगर किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे comment box में जरूर बताइएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर माइक्रोफिब्रिल ड्रॉ करनी है। यहाँ पर कुछ इस तरह की लाइन्स पूरे यहाँ पर सारे कॉलम्स पे आपको ड्रॉ करनी है। ध्यान रखिएगा कि सारी इक्वल्स रहें। मैं एक एक करके सब में ड्रॉ कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं वीडियो को फास्ट कर देता हूँ, आप लोग ड्रॉ कर लीजिए फटाफट से। Then guys हम लोगों ने ये ड्रॉ कर लिया माइक्रोफिब्रिल्स। अब आप लोगों को यहाँ पर ये ड्रॉ करने के बाद जो हमने ये थोड़ा यूनिक सा सेल बनाया, इसके अंदर म्यूकस को शो करने के लिए शेड कर देना है अंदर का पोर्शन थोड़ा थोड़ा। आप पेंसिल से शेड कर लीजिए, मेरे जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल सेम मैनर में आप लोगों को पूरे एरिया को शेड कर लेना है।
यहाँ पर मैंने शेड कर लिया, आप चाहें तो पेपर के पीस की हेल्प से थोड़ा सा इसे घिस लीजिएगा और फिर साइड साइड से इरेज कर लीजिएगा ताकि और भी ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आ जाए इसमें। मैं डायरेक्टली बिना दिखाए कर लेता हूँ, पेपर के पीस से आप थोड़ा सा रब कर लीजिएगा ये शेडेड पोर्शन को, तो ये थोड़ा चिकना हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से मेरा diagram शो होने लगा है। अब यहाँ पर हमारा diagram ड्रॉ हो गया है कंप्लीट। अब मैं इसकी आगे लेबलिंग कर देता हूँ। तो गाइस थोड़ा सा जूम इन मैंने कर लिया है diagram को और लेबलिंग करने के साथ साथ गाइस मैंने यहाँ पर मेम्ब्रेन, जो बेसमेंट मेम्ब्रेन थी वो भी ड्रॉ कर दी है नीचे, क्योंकि ऐसे diagram के बीच में ड्रॉ करना थोड़ा सा भूल गया था, तो मैंने नीचे यहाँ पर बेसमेंट मेम्ब्रेन अलग से ड्रॉ कर दी है। तो आप लोगों को फाइनल diagram ये दिख रहा है, आप लोगों को जिस तरह से लेबलिंग कर लेनी है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने से साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा। और अगर आपको किसी diagram में problem हो तो आप मुझे comment box में जरूर बताइएगा।